हेलो दोस्तो नमस्कार, होमेपेथिक टेश पर आपका स्वागत है दोस्तो मैं तो बहुत अच्छा हूँ, उमीद करता हूँ कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो आज हम जिस मेडिसीन के बारें बात करने वाले हैं, उस मेडिसीन का नाम है दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसिन के बारें पूरी जनकारी लेंगे कि ये मेडिसिन किस चीज से बनता है या फिर ये किस-किस रोग या फिर किस-किस बीमारी में काम आता है या फिर इसे खाने के क्या-क्या तरीके होते हैं दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसिन के बारें पूरी जानकारी लेंगे लेकिन उसे पहले दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल एकन को दबाना ना भूले क्योंकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिलते रहे तो दोस्तो आप वीडियो के पूरा देखते रहिए आपको इस मेडिसिन के बारें पूरी जानकारी मिल जाएगी दोस्तो आज हम जिस मेडिसिन के बारे में यानि कि जिस दवा के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है बोरेविया रिपेंस क्यू दोस्तो इस मेडिसिन के बारे में यह कहा गया है कि सोथ वेगरा में बोरेविया डिफ्यूजर की तरह ही बोरेविया रिपेंस भी समान कापना तेज धड़कन स्वास कस्ट मुत्र रोध या अल्प परिमान में पेसाब होना इत्यादी लक्षनों में इस दवा के कीव सकती पाच बुंद की मातरा में तीन बार देना चाहिए अगर जोर का भाव भी यानि की बुखार का भाव भी साथ ही रहे तो इगल फोलिय की उपरियायकम से चार बुंद की मातरा में रोज दो खुराक देनी चाहिए उमीद करता हूँ दोस्तों आप ये वीडियो अच्छे से और ध्यान से देखे होंगे यानि की आपको इस मेडिसिन के बारे हैं पूरी जनकारी मिल गई होगी दोस्तों आपको तो मालूम हो ही गया होगा कि ये मेडिसिन किस चीज़ से बनता है लेकिन अगर उसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से देख सकते हैं और इसी के साथ साथ आप इस मेडिसिन को ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं यानि कि ऑनलाइन भी खरीच सकते हैं और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से देख सकते हैं और रही बात इस दवा को कैसे खाया जाया तो वो भी आपको डिस्क्रि दोस्तों अगर आपको इसके अलावा और भी कई मेडिसिन के बारे में जानकारी लेनी है तो मैंने उसको भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप वहां से देख सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही अगली वर फिर आऊंगा तब तक लिए आप अपना ख्याल रखि हर आज दे